आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, रायगढ़ जिले का सिंघनपुर किस लिए प्रसिद्ध है? तो भाई रायगढ़ जिले का जो सिंघनपुर है ना, इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछा गया है। तो सिंघनपुर किस लिए जाना जाता है? शैल चित्रों के लिए। शैल चित्र मतलब यहाँ पर जो गुफाएं हैं ना, सिंघनपुर की गुफाएं, वहां पर प्राचीन काल की, प्राचीन भी क्या मतलब एकदम आदिमानव के जमाने के प्राग ऐतिहासिक काल की चित्र प्राप्त हुई हैं, भित्ति चित्र जो वहाँ की गुफा की दीवारों में आदिमानव द्वारा बनाए गए चित्र प्राप्त हुआ है। तो शैल चित्रों के लिए जाना जाता है सिंघनपुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? देखते हैं भाई कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है। एक तरफ जिला दिया हुआ है और एक तरफ जो है खनिज। तो कोरिया जो है कोयला के लिए जाना जाता है, बिल्कुल सही भाई। रायपुर जो है चूना पत्थर के लिए जाना जाता है, बिल्कुल सही है। कांकेर लौह अयस्क के लिए जाना जाता है, जी हाँ बिल्कुल सही। लेकिन जो कोंडा गांव है यहाँ टीन, टीन तो अपने दंतेवाड़ा और सुकमा जिले में मिलता है टीन, तो ये आपका हो जाएगा गलत। तो कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना था ना, तो यही आपका जो है सुमेलित नहीं है, तो यही आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में सबसे कम अंतरराज्यीय सीमा वाला जिला कौन सा है? देखो ये क्वेश्चन काफ़ी पहले ना बहुत पूछा जाता था कि सबसे कम अंतरराज्यीय जिला मतलब मतलब कि सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है। तो देखिएगा जो धमतरी है ये जो है उड़ीसा को स्पर्श करता है, और हमारे छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में धमतरी एक ऐसा जिला है जो कि किसी राज्य की सीमा को सबसे कम स्पर्श करता है। एक मिनट, हाँ धमतरी, धमतरी या फिर यहाँ कोरिया भी हो सकता है क्या? आ, नहीं धमतरी है, धमतरी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कुर्रा ससुर का अर्थ क्या है? कुर्रा ससुर, आप लोग जो है साथ में आंसर देने की कोशिश करिएगा। तो कुर्रा ससुर ना छत्तीसगढ़ी में किसको बोला जाता है? जेठ को बोला जाता है। जेठ कौन होता है? तो जो मान लो दो भाई हैं, तो जो बड़ा भाई होगा ना, दो भाई हैं मान लो, तो दो भाई हैं, दोनों की शादी हो गई, तो जो आ, उनकी जो पत्नियां होंगी, तो जो छोटी बहू होगी ना, उसके लिए जो बड़ा भाई होगा वो क्या होगा? जेठ होगा। आपको पता होगा ये जो रिश्ते नाते, तो जेठ को क्या बोला जाता है? कुर्रा ससुर। देवर तो जो पति के छोटा भाई को, हाँ ये पति का बड़ा भाई जेठ कहलाता है। हाँ ऐसे बोलना ज़्यादा सही रहेगा ना, पति का बड़ा भाई जेठ कहलाता है और पति का छोटा भाई देवर। तो पति का बड़ा भाई क्या कहलाएगा? कुर्रा ससुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन भिन्न है? कौन भिन्न है? तो इस तरह के क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन ना cgpsc से मैंने लिया है। तो देखो घोंघी, बिच्छी, जोकवा, ये सब जो है कीड़े मकोड़े टाइप के हैं। छेरी, छेरी जो है बकरी, तो यही यहाँ पर अलग होगा।
रिक्त स्थान की पूर्ति करने को बोल रहा है, देख लेते हैं। लौठी मा तेल, लौठी मतलब होता है लाठी, माँ मतलब में, तेल मतलब तेल, लाठी में तेल लगाना। हिंदी में मुहावरा है ना कि लाठी में तेल लगा के रखेंगे, मतलब किसी को अगर पीटना होता है तो लाठी में तेल लगा लो, इस टाइप से बोलते हैं। तो छत्तीसगढ़ी में भी मुहावरा है लौटी मा तेल चुपरना, लौठी मा तेल चुपरना मतलब लाठी में तेल लगाना, तो चुपरना, यहाँ क्या आएगा खाली स्थान में चुपरना, लौठी मा तेल चुपरना। अगला क्वेश्चन है, हम लिख रहे थे का छत्तीसगढ़ी वाक्य होगा। देखो ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, हम लिख रहे थे, तो इसका छत्तीसगढ़ी वाक्य क्या होगा नीचे कमेंट करके बताइए आप लोग। तो देखिएगा हम लिख रहे थे, इसका क्या होगा, हमन लिखत रहेन, हमन लिखत रहेन। अगला सॉरी अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी में गोंदली किसे कहते हैं? गोंदली, एक गोंदली जलाशय भी है ना, तो छत्तीसगढ़ी में गोंदली बोला जाता है प्याज को। किसको बोलते हैं? प्याज, अनियन को गोंदली। बाकी गोबर को तो गोबर बोला जाता है, गोदना को गोदना, आलू को आलू ही बोला जाता है। प्याज को क्या बोलते हैं? गोंदली। इस तरह के क्वेश्चन भी जो है काफ़ी पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी व्यंजन फर्रा किससे बनता है? इसमें मैं फंस गया, मैं यहाँ थोड़ा सा मुझे मिस्टेक लग रहा है, ये ना चावल के आटे से बनना चाहिए, फर्रा चावल के आटे से बनना चाहिए। मेरा थोड़ा सा नो कंफ्यूज हो गया मैं, फर्रा जो है चावल के आटे से बनता है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि फर्रा किससे बनता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंजोरी पाख आना। अंजोरी पाख आना का क्या अर्थ है? अंजोरी पाख आना, इसका मतलब होता है अच्छे दिन आने वाले हैं। भाई कब आएंगे अच्छे दिन आना? तो अंजोरी पाख आना मतलब क्या? अच्छे दिन आना, आ, नहीं नहीं ना, अच्छे दिन आना नहीं, शुक्ल पक्ष आना। अंजोरी पाख आना इसका मतलब होगा शुक्ल पक्ष का आना, माफ़ी चाहूँगा, शुक्ल पक्ष का आना, अच्छे दिन आना, अंजोरी पाख आना, शुक्ल पक्ष आना, शुक्ल पक्ष आना। ये जो शुक्ल पक्ष है, कृष्ण पक्ष है, महीने में दो पक्ष होते हैं ना। कृष्ण पक्ष जब अंधा मतलब वो होता है अंधकार, उसके बाद जो शुक्ल पक्ष होता है जिसमें अमावस के बाद चांद जो है निकलने लगता है, तो उसको शुक्ल पक्ष बोलते हैं। तो शुक्ल पक्ष को क्या बोलेंगे? अंजोरी पाख आना, शुक्ल पक्ष का आना। इसको हम लोग ना अच्छे दिन आना भी बोल सकते हैं, अच्छे दिन आना भी बोल सकते हैं अंजोरी पाख आना, क्योंकि जो शुक्ल पक्ष है ना उसको अच्छा माना जाता है। कृष्ण पक्ष क्योंकि उसमें अंधकार होता है और अंधेरा को जो है कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है, तो शुक्ल पक्ष अंजोरी पाख आना। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। कोई भी डाउट होना तो आप लोग जरूर बताइएगा, क्योंकि ये जो पीछे वाला क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा मैं खुद डाउट में आ गया। वैसे मुझे चावल का आटा लग रहा है या फिर गेहूं का आटा भी हो सकता है, चावल का आटा या गेहूं का आटा, बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। डाउट हो तो बताइएगा ज़रूर, और कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए ये ज़रूर बताइएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।